जय श्री राम जी। आप जी के अपने प्यारे YouTube channel organic roof gardening यानी कि ORPV पर आपका बहुत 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 स्वागत है। आज मैं आपके लिए विषय लेकर आया हूं लाइम butterfly. tithiyan tithiyan किसे नहीं अच्छी लगती। tithiyan बहुत सुंदर होती हैं, मन को मोह लेती हैं और पॉलिनाई पॉलिनेशन का जो काम है वो butterfly बहुत अच्छी तरह से करती हैं। और आज मैं इनका जीवन चक्र आपको दिखाने जा रहा हूं। यह देखिए, यह लाइम butterfly का एग है। मैं आपको स्टेजेस दिखा रहा हूं। ये एग में से जब लार्वा निकलता है, यह उसकी स्टेज है। यह एक छोटा बेबी लार्वा है जो कि अपने एग को भी खा जाता है। अब यह लार्वा की ग्रोइंग स्टेज है। जब लार्वा थोड़ा बड़ा होता है उसके बाद लार्वा से ये कैटरपिलर बनता है। ये कैटरपिलर है। उसके बाद कैटरपिलर जो है वो जब मैच्योर होता है तो कैसा दिखाई देता है, ये इसका पिक है। अब इसके बाद वो प्यूपा में कन्वर्ट होता है। प्यूपा में से फिर उसके बाद ये इस तरह से butterfly निकलती है। अब मैं ये स्टेजेस दिखाने की कोशिश करूंगा। कुछ मैं दिखा पाया हूं और कुछ नहीं दिखा पाया हूं, क्योंकि मैं प्रोफेशनल तो हूं नहीं। तो जो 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 चीज़ें मैं दिखा पाया हूं वो आपके सामने पेश कर रहा हूं कि मैंने कैसे कैसे इसका जो lifecycle है उसको शूट किया है। इस तरह से अब आप ये देखिए, जिस तरह से ये एक चार्ट में दिखाई दे रहा है कि कैसे कैसे जो butterfly ka life cycle है वो कैसे होता है। साइंस के स्टूडेंट्स के लिए बड़ी काम की चीज़ है। यह मेरे जो टेरेस गार्डन है उसमें बहुत दिन से बड़ी सुंदर सुंदर butterflies आ रही थी और मेरी बहुत दिन से मन में अभिलाषा थी कि मैं इनके जीवन चक्र को रिकॉर्ड करने की कोशिश कर सकूं। और ये ज़्यादा जो लाइम butterfly हैं ये बेल पत्थर पर, ये जो सिट्रस फ्रूट्स हैं उन पे आती हैं। ये देखिए, ये एक छोटा सा लार्वा मेरे को अपने टेरेस गार्डन में लाइम प्लांट के ऊपर दिखाई दिया। अब यह लार्वा बड़ा हो रहा है और पत्तों को खा रहा है। यह लगातार पत्तों को खाता रहता है, बड़ा होता रहता है और अपना रूप और आकार दोनों ही बदलता रहता है। यह देखिए, इसमें मैंने इनमें ढूंढा, इसमें एक लार्वा और पाया है। इसमें मैंने तीन लार्वा इसमें से अपने नींबू के पेड़ के ऊपर से मैंने ढूंढे थे। और फिर मैंने ये विचार किया कि इनको यहाँ पर स्पैरोज खा जाएंगी, तो क्योंकि स्पैरोज इनको छोड़ती नहीं है, और मैंने इनको, इसको एक जार के अंदर इनका lifecycle बनाने का प्रोग्राम बनाया है। और ये देखिए, अब मैंने एक जार लेकर उस जार में मैंने चारों साइडों से छोटे छोटे होल्स कर लिए हैं और होल्स करके अब मैं इनके अंदर इस लार्वा को डालने जा रहा हूँ। ये मैंने लार्वा इसके अंदर डाल दिया है। और अब मैं इनको जो नींबू के पेड़ के जो मेरे हाइड्रेटेड बिल्कुल छोटे छोटे जो कोम्पल जो नरम पत्ते हैं वो डाल रहा हूँ। हार्ड पत्ते नहीं डालने हैं, छोटे पत्तों को डालना है जिनको वो आसानी से खा सकें और अपनी ग्रोथ ले सकें।
यह देखिए, ये अब आपको इसके अंदर दिखाई दे रहा है, लार्वा इसके अंदर है और मैं इस तरीके से लाइम के जो लीव्स हैं, इन लीव्स को इसके अंदर डालता रहता हूँ, रोज़ डालता रहता हूँ और इस तरह से इनके जीवन चक्र को करता जा रहा हूँ। ये देखिए, अब वो जो लार्वा जो हैं वो बड़े हो गए हैं और अपना रूप बदल रहे हैं। ये देखिए, ये तीन जो हैं कैटरपिलर जो हैं वो तैयार हो रहे हैं। ये लगातार भोजन खाते रहते हैं और उसमें बहुत सा स्टूल पास आउट करते हैं, स्टूल बहुत पास आउट करते हैं ये। अब यह देखिए, ये मैच्योर एक कैटरपिलर है। इसमें जो आपको ऊपर आंखें से दिखाई दे रही हैं, ये असल में इसकी आंखें नहीं हैं। यह भी एक प्रकृति का तरीका है, इनको अपनी रक्षा करने का मौका दिया हुआ है इसको। यह एक मेरा मैच्योर कैटरपिलर जो है मेरे जार के अंदर है। इनको मैंने और जो हैं वो लाइम के जो लीव्स हैं वो दे दिए हैं। अब देखिए, ये खाते रहे हैं। उसके बाद की स्टेज दिखा रहा हूँ जो मैं आपको स्टिक से करके दिखा रहा हूँ। ये जो मैच्योर जो कैटरपिलर थे, इन्होंने मेरे जार की दीवार के ऊपर ही आकर अपनी थूक से एक चिपचिपा पदार्थ निकालकर उससे ये उल्टा होकर चिपक गया है और लिसलिसे पदार्थ को लगातार यह अपने ऊपर एक आवरण का रूप लेता जा रहा है और इसने अपनी सारी गतिविधियां इसके अंदर अपनी बंद कर दी हैं। ये आपने मेरे जार में देखा है, जो सामने दिखाई दे रहा है यह प्यूपा है जिसके अंदर की butterfly का निर्माण हो रहा है। और नीचे मैंने आपको दिखाया था एक और कैटरपिलर था। अब यह देखिए, एक प्यूपा ऊपर बना है और एक प्यूपा जो है वो नीचे है। अब ये दो प्यूपास हैं और इनमें अब इनके अंदर तितलियों का जीवन बनना आरंभ हो चुका है। अब हम इनका इंतजार करेंगे। यह पंद्रह दिन के बाद ये देखिए, स्वागत है, तितली देवी हमारे इस जार के अंदर आ चुकी है। इस प्यूपा में से ये बाहर आ गई है। अभी यह उड़ेगी नहीं, ये एक डेढ़ घंटा अभी इसी में ही विश्राम करेगी और धीरे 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 अपने परों को हिलाती रहेगी ताकि उसके जो गीले पर हैं वो सूख जाएं। और अगर आप उसकी इस प्रक्रिया में हस्तक्षेप करेंगे तो वो कमज़ोर रह जाएगी और ज़्यादा ऊंचा नहीं उड़ पाया करेगी। <clears throat> यही सृष्टि का नियम है और इस तरीके से ये तितली जो है अपने परों को मजबूती देती है। ये मेरे लिए एक बहुत ही सुखद अनुभव था। इस तरह से हम लोग तितलियों का समर्थन कर सकते हैं। जब tithiyan और बीज ज़्यादा होंगी तभी हमारे टेरेस गार्डनिंग में हम लोग ज़्यादा अच्छे परिणाम ले सकेंगे, क्योंकि पॉलिनेशन की सारी जिम्मेदारी तो परमात्मा ने इन्हीं को ही दे रखी है। तो ये हमारे मन को भी प्रसन्न रखती हैं, इनको देखकर खुशी भी होती है और ये हमारा काम भी करती हैं। तो हमें इनकी रक्षा करनी चाहिए, केमिकल्स का प्रयोग कम करना चाहिए। अभी यह देखिए, अब मैं इस butterfly को बाहर निकालने का प्रयास करूंगा कि यह मेरी उंगली के ऊपर काफ़ी देर हो गई है, लगभग एक घंटा हो गया है। और यह ऊपर देखिए, नीचे butterfly है और ऊपर यह प्यूपा है। इस प्यूपा को ध्यान से देखिए, आपको ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा। यह देखिए नीचे ये अपने आज़ाद जीवन की तैयारी कर रही है। इसका एक जो पैर है वो पुराने प्यूपा में जिसमें से वो बाहर आ चुकी है उसके अंदर अभी चिपका हुआ है। ये अपने आप इसको निकाल लेगी। ये मैं आपको स्ट्रॉ से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। यह देखिए, यह भी व्याकुल है इससे बाहर आने के लिए और मेरे को भी उतनी ही व्याकुलता है इसके बाहर आने की। यह देखिए कितना सुंदर लगता है। मैं आपको ये बता नहीं सकता कि ये मेरे लिए कितना सुखद अनुभव था। यह ऊपर प्यूपा को देखिए, इसमें जो आपको नीचे जो लटकता हिस्सा है वो आपको ज़्यादा डार्क ग्रीन दिखाई दे रहा होगा और जो पिछला जो साइड है उसमें आपको हल्की हल्की लाइन स्ट्रिप्स सी दिखाई दे रही होंगी और वो थोड़ा तोतिया सा रंग का दिखाई दे रहा है। यह लगातार लिसलिसे पदार्थ से जो पिछली साइड की जो लाइनें हैं यह भी कवर हो जाएंगी। उसके बाद यह हरे रंग से अपना रंग बदलते हुए भूरेपन से गहरे भूरेपन में आ जाता है और उसके अंदर से फिर जैसे नीचे आपने देखा है तितली इसमें से बाहर आती है। यह देखिए, यह तितली को मैंने अपनी उंगली के ऊपर लेने का प्रयास किया है। अब यह मेरे टेरेस गार्डन में इस जार से बाहर आ गई है, अपने नवे जीवन का आरंभ शुरू करेगी। यह देखिए, अब यह बारिशों के दिन है और यह अभी इस पर विश्राम कर रही है। आपको मेरा ये ट्यूब, अब मेरा ये जो वीडियो है कैसी लगी तो कमेंट में शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आपने मेरा चैनल Subscribe किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर जिन मित्रों ने अभी चैनल को Subscribe नहीं किया है वो कृपया चैनल को Subscribe करके बेल बटन को दबा दें और अपने मित्र प्यारों को भी इसको Share कर दें। इस चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद।